सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार। आपका स्वागत है प्रोटीन सीआरए के APY की पाठशाला पॉडकास्ट में। यह एक ऑडियो सीरीज़ है जिसमें हमने अटल पेंशन योजना यानी APY से जुड़े विभिन्न विषयों पर चर्चा की है। क्या आप जानते हैं कि बिना बैंक जाए आप APY खाता खोल सकते हैं? और वो भी बिना किसी पेपर वर्क के? जी हाँ, अटल पेंशन योजना का खाता खोलने के लिए प्रोटीन सीआरए ने पेपरलेस प्रक्रिया का ऑप्शन दिया है, जिसमें अभिदाता आधार और पंजीकृत मोबाइल नंबर के माध्यम से APY का खाता ऑनलाइन खोल सकता है और इसी के बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। आइए जानते हैं e-APY के माध्यम से APY खाता खोलने की प्रक्रिया। अभिदाता को E N P S dot N S D L dot com website पर जाकर अटल पेंशन योजना का विकल्प चुनना होगा और कुछ महत्वपूर्ण डिटेल्स प्रदान करनी होंगी, जैसे बैंक का नाम, बैंक खाता संख्या, आधार इत्यादि। आधार प्रमाणीकरण प्रक्रिया पूरी हो जाने के बाद APY पंजीकरण फॉर्म दर्शाया जाएगा, जिसमें आधार से कुछ जानकारी जैसे नाम, जन्म तिथि आदि पहले से भरी होगी। कुछ जानकारी अटल पेंशन योजना की मूल आवश्यकताओं के हिसाब से भरनी होंगी, जैसे अभिदाता विवाहित है या नहीं, वो इनकम टैक्स पेयर है या नहीं, किसी सामाजिक सुरक्षा स्कीम का लाभार्थी है या नहीं, पेंशन राशि यानी रुपए हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार या पाँच हजार और अंशदान की आवृत्ति जैसे मासिक, त्रैमासिक या अर्धवार्षिक। पूरी जानकारी भरने पर ई साइन के माध्यम से प्रक्रिया पूरी की जाएगी, जिसमें अभिदाता को आधार और ओटीपी यानी वन टाइम पासवर्ड भरना होगा। ओटीपी आपके आधार पंजीकृत मोबाइल नंबर पर आएगा। इस प्रक्रिया के बाद आवेदन पत्र में दी गई डिटेल्स प्रोटीन सीआरए द्वारा अभिदाता के बताए हुए बैंक को भेजी जाएगी। आवेदन पत्र में दी गई डिटेल्स आपके बैंक में उपलब्ध डिटेल्स से चेक की जाएगी और डिटेल्स के आपस में मिलान होने पर प्राण आवंटन की प्रक्रिया पूरी होगी और APY खाता खोला जाएगा। यदि डिटेल्स मैच नहीं होते हैं तो बैंक द्वारा फॉर्म को रिजेक्ट किया जा सकता है। रिजेक्शन का स्टेटस जानने के लिए आप अपने बैंक को संपर्क कर सकते हैं या प्रोटीन सीआरए को शिकायत दर्ज कर सकते हैं। इस एपिसोड में इतना ही। हमारे साथ इस एपिसोड में जुड़ने के लिए धन्यवाद और आशा करते हैं कि हमारा ये प्रयास आपको पसंद आया हो। इस पॉडकास्ट चैनल को फॉलो करें ताकि आपको APY से संबंधित अपडेट समय पर मिले। धन्यवाद।